हेलो मेरे प्रिय छात्रों, आप सभी का एक बार फिर स्वागत है। अगर आप CTET, MP TET varg 3, UP TET, super TET, REET, Bihar TET, Haryana TET परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं तो इस वीडियो को जरूर देखें। आज की वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं बाल विकास एवं शिक्षण शास्त्र के टॉप 15 क्वेश्चन जो आपकी एग्जाम की दृष्टि से अति महत्वपूर्ण हैं। तो स्टार्ट कर देते हैं वीडियो आज का। अब आप सभी ऑनलाइन आ जाएं और वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक पूरा देखें, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट स्क्रीन पर very very most important question है। आंसर जानते हैं तो बच्चों जल्दी से कमेंट करेंगे। बच्चों के विकास के सिद्धांतों को समझना शिक्षक की सहायता करता है। आपके पास ऑप्शन है चार, करेक्ट आंसर क्या होगा जल्दी से कमेंट करेंगे। शिक्षार्थी की आर्थिक पृष्ठभूमि को पहचानने में, शिक्षार्थी को क्यों पढ़ना चाहिए यह औचित्य स्थापित करने में, शिक्षार्थियों की भिन्न अधिगम शैलियों को प्रभावी रूप से संबोधित करने में, शिक्षार्थियों के सामाजिक स्तर को पहचानने में। आंसर जानते हैं जल्दी से कमेंट करेंगे। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, फर्स्ट का बच्चों आंसर नोट कर लें। सी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट होगा, शिक्षार्थियों की भिन्न अधिगम शैलियों को प्रभावी रूप से संबोधित करने में। नोट करते चलें आप। नेक्स्ट क्वेश्चन स्क्रीन पर, और वीडियो के लास्ट में आप अपना स्कोर जरूर बताएं आपने कितने सही आंसर दिए, ठीक है। Very very most important question है, लैंगिक पूर्वाग्रह से क्वेश्चन आपके एग्जाम में जरूर आएगा, ठीक है। पुरुष स्त्रियों की अपेक्षा ज़्यादा बुद्धिमान होते हैं, ठीक है। यह कथन कैसा है, स्टार लगा लें, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, सही हो सकता है। लैंगिक पूर्वाग्रह को प्रदर्शित करता है, बुद्धि के विभिन्न पक्षों के लिए सही है, सही है, ठीक है। कमेंट करें सही आंसर क्या होगा, बहुत ही आसान क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर सेकंड, सेकंड का बच्चों आंसर नोट कर लें। बी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट होगा, लैंगिक पूर्वाग्रह को प्रदर्शित करता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है स्क्रीन पर, क्वेश्चन नंबर थर्ड, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, very very most important question है, जल्दी से कमेंट करेंगे सही आंसर क्या होगा। स्टार लगा देता हूं बच्चों। सबसे अधिक गहन और जटिल सामाजिकरण काल है, कमेंट करेंगे सही आंसर क्या होगा। क्वेश्चन नंबर थर्ड है स्क्रीन पर, सबसे अधिक गहन और जटिल सामाजिकरण काल है किशोरावस्था, पूर्व बाल्यावस्था, प्रौढ़ावस्था, व्यक्ति के पूरे जीवन में। कमेंट करेंगे क्वेश्चन नंबर थर्ड, थर्ड का बच्चों आंसर नोट कर ले, ए ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर होगा, किशोरावस्था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं स्क्रीन पर, question number four, very very most important question है, सभी छात्र कमेंट करेंगे सही आंसर क्या होगा। अवधारणा का विकास मुख्य रूप से हिस्सा है बौद्धिक विकास का, शारीरिक विकास का, सामाजिक संवेगात्मक। कमेंट करेंगे सही आंसर क्या होगा। क्वेश्चन नंबर फोर है स्क्रीन पर, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। अवधारणा का विकास मुख्य रूप से हिस्सा है, सभी छात्र कमेंट करेंगे, नोट कर लें। क्वेश्चन नंबर फोर का बच्चों आपका ए ऑप्शन करेक्ट होगा, बौद्धिक विकास का। नोट कर लें, अवधारणा का विकास मुख्य रूप से हिस्सा है, करेक्ट आंसर ए ऑप्शन होगा इसका, बौद्धिक विकास, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं स्क्रीन पर, question number five, सभी छात्र कमेंट जरूर करेंगे सही आंसर क्या होगा। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, आपके एग्जाम में आएंगे बिल्कुल, क्योंकि very very most important question आज की वीडियो में हम आपके लिए लेके आए हैं। ठीक है, बच्चों के उचित विकास को सुनिश्चित करने के लिए उसका स्वस्थ उसका स्वस्थ शारीरिक विकास एक महत्वपूर्ण पूर्व आवश्यकता है। यह कथन कैसा है? गलत है, सही हो भी सकता है। आप ऑप्शन को पढ़ लें एक बार, फिर कमेंट करें। गलत हो सकता है क्योंकि विकास नितांत व्यक्तिगत मामला है। सही है क्योंकि विकास क्रम में शारीरिक विकास का सबसे पहले स्थान पर आता है। सही है क्योंकि शारीरिक विकास विकास के अन्य पक्षों के साथ अंतः संबंधित है। गलत है क्योंकि शारीरिक विकास विकास के अन्य पक्षों को भी प्रकार से प्रभावित नहीं करता। क्वेश्चन नंबर फाइव है, सभी छात्र कमेंट करेंगे सही आंसर क्या होगा। नोट कर लें क्वेश्चन नंबर फाइव का बच्चों आपका बी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट होगा। ठीक है, सही है क्योंकि विकास क्रम में शारीरिक विकास सबसे पहले स्थान पर आता है। क्वेश्चन नंबर फाइव का नोट कर लें, बी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट होगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है स्क्रीन पर, क्वेश्चन नंबर सिक्स, स्टार लगा देता हूँ, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, एग्जाम में आ सकता है। मानव विकास कुछ विशेष सिद्धांतों पर आधारित है, निम्नलिखित में से कौन सा मानव विकास का सिद्धांत नहीं है? Very very most important question है, सभी छात्र कमेंट करेंगे सही आंसर क्या होगा, आपके एग्जाम में आ सकता है। क्वेश्चन को समझिए एक बार, मानव विकास कुछ विशेष सिद्धांतों पर आधारित है, निम्नलिखित में से कौन सा मानव विकास का सिद्धांत नहीं है? अनुक्रमिकता, सामान्य से विशिष्ट, प्रतिवर्ती, निरंतरता। कमेंट करेंगे क्वेश्चन नंबर सिक्स का बच्चों यहाँ पे करेक्ट आंसर किया होगा, नोट कर लें, आंसर जानते हैं कमेंट कर दें। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सिक्स का यहाँ पे सी ऑप्शन करेक्ट होगा, प्रतिवर्ती। ठीक है, कमेंट करें और आप लोग नोट जरूर करें बच्चों, वीडियो के लास्ट में अपना स्कोर बताएं आपने कितने सही आंसर दिए। ठीक है, very very most important question है, सेवन है स्क्रीन पर, सभी छात्र कमेंट करेंगे सही आंसर क्या होगा। मानवीय मूल्यों जो प्रकृति में सार्वत्रिक है के विकास का अर्थ है, जल्दी से कमेंट करेंगे। मतारोपण, अंगीकरण, अनुकरण, अभिव्यक्ति। कमेंट करेंगे। क्वेश्चन नंबर सेवन का बच्चों यहाँ पे करेक्ट आंसर किया होगा, नोट कर लें। मानवीय मूल्यों जो प्रकृति में सार्वत्रिक है कि विकास का अर्थ होता है बच्चों अभिव्यक्ति। नोट कर लें, क्वेश्चन नंबर सेवन का आपका डी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है स्क्रीन पर, question number eight, very very most important question है, सोच समझ कर आंसर दें, कोई भी गलत आंसर नहीं देगा। एक फिर सामान्य बारह वर्ष उम्र के बच्चे में सबसे अधिक होना संभव है।
कुल प्रेरक समन्वय में कठिनाई, वयस्कों को खुश करने के बारे में दुश्चिंता की अनुभूति, अब और यहाँ में उसकी रुचियों को सीमित करना, समकक्षी के अनुमोदन के लिए बेचैनी। क्वेश्चन नंबर एट है, करेक्ट आंसर क्या होगा? सही आंसर आप लोग कमेंट करें। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, लॉजिकल क्वेश्चन है। एक सामान्य बारह वर्ष की उम्र के बच्चे में सबसे अधिक संभव रहता है समकक्षी के अनुमोदन के लिए बेचैनी। नोट कर लें, क्वेश्चन नंबर एट का आपका डी ऑप्शन करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन स्क्रीन पर क्वेश्चन नंबर नाइन, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, आप लोग सोच समझ कर आंसर कमेंट करें, सही आंसर क्या होगा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर नाइन लगाते हैं बच्चों स्क्रीन पर। ठीक है, बाल विकास यानी child development की परिभाषा का अध्ययन क्षेत्र है। आपके पास चार ऑप्शन है, कमेंट करेंगे। मानवीय सामर्थ्यों में परिवर्तन का परीक्षण करता है, जीवन अवधि के दौरान व्यवहार की व्याख्या ढूंढेगा, बच्चों की वयस्क तथा वरिष्ठ नागरिकों के साथ तुलना करेगा, किसी बच्चे का संज्ञानात्मक सामाजिक दूसरे सामर्थ्यों का क्रमिक विकास के लिए उत्तरदायी होगा। आंसर जानते हैं, कमेंट करेंगे। क्वेश्चन नंबर नाइन का बच्चे यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या होगा? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, नोट कर लें। बाल विकास की परिभाषा का अध्ययन क्षेत्र है जो क्वेश्चन नंबर नाइन का बच्चों यहाँ पे डी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट होगा। किसी बच्चे का संज्ञानात्मक सामाजिक दूसरे सामर्थ्य क्रमिक विकास के लिए उत्तरदायी होना। नोट कर लें, क्वेश्चन नंबर नाइन का आपका डी आंसर यहाँ पे करेक्ट होगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन स्क्रीन पर क्वेश्चन नंबर टेन, सभी छात्र कमेंट करेंगे। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, एग्जाम ओरिएंटेड क्वेश्चन है, आपके एग्जाम में आ सकता है। कमेंट करेंगे, सही आंसर क्या होगा। प्राथमिक शिक्षक के लिए बाल मनोविज्ञान का ज्ञान आवश्यक है क्योंकि यह बच्चों को अनुशासित बनाने में सहायता करता है, परीक्षा के परिणाम में उन्नति होती है, यह बच्चों को अभिप्रेत करने के लिए सुविधाजनक तरीका बन जाता है, यह बच्चों के व्यवहार को समझने में शिक्षक की सहायता करता है। जल्दी से कमेंट करें बच्चों, क्वेश्चन नंबर टेन का करेक्ट आंसर क्या होगा, नोट कर लें। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, एग्जाम ओरिएंटेड है, आपके एग्जाम में आ सकता है। क्वेश्चन नंबर टेन का बच्चों यहाँ पे डी आंसर करेक्ट होगा, नोट कर लें। प्राथमिक शिक्षक के लिए बाल मनोविज्ञान का ज्ञान आवश्यक है क्योंकि यह बच्चे के व्यवहार को समझने में शिक्षक की सहायता करता है। ठीक है, अब ले चलते हैं हम आपको नेक्स्ट क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है स्क्रीन पर, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, very very most important question को हाईलाइट कर लें, बिल्कुल आएगा एग्जाम में किसी ना किसी सेट में। खिलौने की आयु कहा जाता है, कमेंट करें। क्वेश्चन नंबर ग्यारह का बच्चों यहाँ पे करेक्ट आंसर किया होगा। पूर्व बाल्यावस्था, उत्तर बाल्यावस्था, शैशवावस्था, इनमें से सभी। जल्दी से सभी छात्र कमेंट करेंगे, very very most important question है बच्चों, किसी ना किसी सेट में आएगा। खिलौने की आयु कहा जाता है, नोट कर लें। क्वेश्चन नंबर ग्यारह का बच्चों आपका ए ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट होगा। ठीक है, पूर्व बाल्यावस्था, नोट करते चलें आप।
क्वेश्चन नंबर ग्यारह के बच्चों यहाँ पे ए आंसर करेक्ट होगा, पूर्व बाल अवस्था। ठीक है, जितने भी नए छात्र हैं आप सभी चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बच्चों घंटी जरूर दबा दें, जिससे कि जब भी हम लेटेस्ट वीडियो बनाएंगे आपको हमारा नोटिफिकेशन मिल जाएगा। क्योंकि अगर आप C TET, M P TET, U P TET, Bihar TET परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं यानी शिक्षक भर्ती की, तो हम आपकी पूरी मदद करेंगे। क्वेश्चन नंबर बारह स्क्रीन पर बेहतरीन नोट्स आपको प्रोवाइड कराएंगे। निम्न में से कौन सी पूर्व बाल अवस्था की विशेषता नहीं है? Very very most important question है, सभी छात्र कमेंट करेंगे, स्टार लगा ले, क्वेश्चन आ सकता है एग्जाम में। बच्चों पूर्व बाल बाल अवस्था की विशेषता नहीं है, क्वेश्चन को समझे। ठीक है, दल समूह में रहने की अवस्था, अनुकरण करने की अवस्था, प्रश्न करने की अवस्था, खेलने की अवस्था। सभी छात्र कमेंट करेंगे इसका सही आंसर क्या होगा। ठीक है, निम्न में से कौन सी पूर्व बाल अवस्था की विशेषता नहीं है? दल समूह में रहने की अवस्था, अनुकरण करने की अवस्था, प्रश्न करने की अवस्था और खेलने की अवस्था। सभी छात्र कमेंट करेंगे सही आंसर क्या होगा। तो आप इसका आंसर नोट कर लें। बहुत अच्छा क्वेश्चन पूछा था मैंने, निम्न में से कौन सी पूर्व बाल अवस्था की विशेषता नहीं है। इसमें बच्चे अक्सर एग्जाम में गलती करते हैं, उनका कहना है कि इसका ऑप्शन ए हो सकता है, लेकिन ए ऑप्शन आपका गलत है बच्चों, ए ऑप्शन को आप करेक्ट नहीं माने। ठीक है, निम्न में से कौन पूर्व बाल अवस्था की विशेषता नहीं है, ये आपका गलत होगा। ठीक है, इसका करेक्ट आंसर अगर एग्जाम में आता है तो आप डी करके आएंगे। ठीक है, खेलने की अवस्था। ठीक है, निम्न में से कौन सी पूर्व बाल अवस्था की विशेषता नहीं है, नोट कर लें। अगर एग्जाम में क्वेश्चन आता है तो आप क्या करेक्ट करोगे, खेलने की अवस्था, डी आपका करेक्ट आंसर होगा। यहाँ पर यहाँ पर गलती नहीं करें, आपका एक नंबर का नुकसान हो सकता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं स्क्रीन पर। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है स्क्रीन पर। ठीक है, क्वेश्चन नंबर तेरह, सभी छात्र कमेंट करेंगे सही आंसर क्या होगा। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, एग्जाम ओरिएंटेड क्वेश्चन है। ठीक है, छः से दस वर्ष की अवस्था में बालक रुचि लेना प्रारंभ कर देता है। Very very most important question है। जब बालक की उम्र छः से दस वर्ष हो जाती है तो रुचि लेना प्रारंभ कर देता है धर्म में, मानव शरीर में, यौन संबंधों में, विद्यालय में। ठीक है, धर्म तो हो ही नहीं सकता। ठीक है, यौन संबंध बिल्कुल नहीं होगा, एज बहुत ही कम है छः से दस। ठीक है, और हार्मोन्स भी डेवलप नहीं हुए होंगे अब तक तो छः से दस उम्र में बच्चों के। ठीक है, तो धर्म नहीं होगा, यौन संबंध भी नहीं होगा। अब बात कर लेते हैं क्या इसका करेक्ट आंसर हो सकता है। मानव शरीर, बिल्कुल मानव शरीर भी नहीं होगा। करेक्ट आंसर होगा आपका डी ऑप्शन होगा विद्यालय।
नोट कर लें, छः से दस वर्ष की आयु में बालक है ना रुचि लेना प्रारंभ कर देता है, विद्यालय आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है स्क्रीन पर क्वेश्चन नंबर चौदह, सभी छात्र कमेंट करेंगे सही आंसर क्या होगा। Very very most important question है, बहुत ही अच्छा एग्जाम में ज्यों का त्यों पूछ लेते हैं और बच्चे इसमें अक्सर गलती कर देते हैं। उत्तर बाल अवस्था में बालक भौतिक वस्तुओं को किस आवश्यक तत्व में परिवर्तन समझने लगते हैं? आंसर जानते हैं, कमेंट करेंगे। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का बच्चों यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या होगा, नोट कर लें। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का आपका डी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट होगा, द्रव्यमान संख्या और क्षेत्र। ठीक है, नोट कर लें, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, एग्जाम में आ सकता है। आज का लास्ट क्वेश्चन है स्क्रीन पर बच्चों कमेंट करेंगे सही आंसर क्या होगा। Very very most important question है स्क्रीन पर, सभी छात्र कमेंट करेंगे सही आंसर क्या होगा। ठीक है, स्टार लगा देते हैं, अच्छा क्वेश्चन है। बालक अपने व्यवहार की समाजमिति स्वीकृति जिस अवस्था में चाहता है वह अवस्था है। करेक्ट आंसर क्या होगा आप लोग कमेंट करेंगे। ठीक है, किशोर अवस्था, बाल अवस्था, शैशवावस्था, प्रौढ़ावस्था। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, एग्जाम में आ सकता है, ज्यों का त्यों पूछ लेंगे। कमेंट करेंगे। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन का बच्चे यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या होगा। बालक अपने व्यवहार की सामाजिक स्वीकृति जिस अवस्था में चाहता है वह अवस्था कौन सी है? कमेंट करेंगे सही आंसर क्या होगा। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन का बच्चों नोट कर लें, एक्सीलेंट वेरी गुड, सभी का सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन का बच्चों ए ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट होगा, किशोर अवस्था। तो मेरे प्रिय छात्रों, अब आप हमें कमेंट करके बताएं आपने पंद्रह क्वेश्चन में कितने सही आंसर दिए, आपके कितने नंबर आए, हमें कमेंट करके आप बता दें। ठीक है, आप सभी कमेंट करें कितना स्कोर आपने प्राप्त किया, कितने सही आंसर दिए। ठीक है, और जितने भी नए छात्र हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें बच्चों। सब्सक्राइब करने के बाद घंटी दबा दें, जिससे कि जब भी हम लेटेस्ट वीडियो बनाएंगे आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। ठीक है, और आप लोग वीडियो को शेयर जरूर करें, अपने मित्रों तक पहुंचाएं और लास्ट में वीडियो को लाइक कर दें। थैंक यू, धन्यवाद।